नमो नारायण, जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम। ये 40 दिन मंगल के। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, 16 जनवरी 2022 मंगल अपने मित्र बृहस्पति की मूल त्रिकोण राशि धनु में 16 जनवरी 2022 को शाम चार बजकर तीस मिनट पर प्रवेश करेंगे। ग्रह काउंसिल के सेनापति मंगलदेव देवगुरु बृहस्पति की राशि में प्रवेश कर रहे हैं और 40 दिन शुक्र के साथ यहां संचरण करेंगे और शुक्र 29 जनवरी तक वक्री है, उसके बाद मार्गी होंगे। मित्रों साथियों, अपने मित्र की राशि में मंगल का प्रवेश 12 राशियों पर क्या प्रभाव डालेगा, यह जानकारी लेकर आपके सामने। और ये जो जानकारी है वो मंगल के आधार पर, मंगल देव जो धनुराशि में आ रहे हैं उसी आधार पर, खाली मंगल देव को ध्यान में रखकर, और शुक्र सात में है, मैंने ये राशिफल लिखा है और ये राशिफल आपके नाम राशि, आपकी जन्म राशि पर आधारित है। मित्रों साथियों, फलादेश पे आऊं उससे पहले कुछ जानना जरूरी है, क्योंकि थोड़ी सी जानकारी आप ले लेंगे तो थोड़ा सा भारतीय सनातन संस्कृति और ज्योतिष को आप समझ पाएंगे और आगे आपको ये बात समझ में आएगी कि मैंने ये फलादेश कैसे किया है। आपको ये अच्छा नहीं लगता है तो आप स्केप कर दीजिए, फॉरवर्ड की व्यवस्था वीडियो में रहती है, आप फलादेश पे चले जाना। लेकिन जो मैं कहने जा रहा हूं वो बहुत उपयोगी है और आपके काम आएगा। मित्रों साथियों, शुक्र और मंगल का हमारे जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ता है। शुक्र हमारी वेल्थ का कारक है, सुख सुविधा का कारक, हमारी विलासिता का कारक है, और मंगल ऊर्जा का, जुनून का, आक्रमणता का, इच्छा का, कर्म का कारक। जो हम कार्य करते हैं उस कार्य के प्रति हमारी ऊर्जा कैसे रहेगी, उसका कारक मंगल है। सामाजिक और वैवाहिक दृष्टिकोण से मंगल का हमारे जीवन पर गहरा संबंध है। मंगल और शुक्र को वैवाहिक जीवन में विवाह विच्छेद का कारण भी माना है। विवाह कैसा रहेगा, मंगल को भी देखते हैं, शुक्र को भी देखते हैं। दुर्घटना, छोटे भाई बहन, नर्वस सिस्टम, मांसपेशियां, गर्भाशय, रक्त और रक्त का प्रभाव, चेहरा, सिर, बायां कान, यूरिनल सिस्टम, आपका स्वाद, बोध, किडनी, ये सब ये सब मंगल से संबंधित चीजें हैं। राशियों में मेष और वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल है। कर्क राशि में नीच का और मकर राशि में मंगल ऊंच का होता है। कर्क राशि में मंगल नीच का होता है और मकर राशि में मंगल ऊंच का होता है।
मेष और वृश्चिक राशि का स्वामी होने के कारण थोड़ा सा और समझ लीजिए कि काल पुरुष की कुंडली में पहले और आठवें भाव, यानी पहला जो काल पुरुष वो पहला भाव यानी मेष राशि और आठवां भाव वृश्चिक भाव का स्वामी मंगल है। तो काल पुरुष की कुंडली में मंगल पहले भाव और अष्टम भाव को संचालित करता है। मंगल का धनु राशि में प्रवेश क्या होगा? क्योंकि मंगल बहुत आक्रामक और महत्वाकांक्षी ग्रह है, स्वभाव बहुत हठीला है इसका और सार से परिपूर्ण है। यदि जुनून आ जाए तो फिर पीछे मुड़कर नहीं देखते। वे कार्य जिनमें साहस है, पराक्रम है, जोश है, हिम्मत है, ऊर्जा से संबंधित है, मंगल वहां पर हमेशा उपस्थित रहेगा। चाहे वो सेना हो, चाहे आर्मी हो, पुलिस हो, इलेक्ट्रिक हो, इलेक्ट्रॉनिक हो, इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, सर्जन हो, रियल एस्टेट का काम हो, मंगल का प्रभाव रहेगा। मेष राशि बहुत आक्रामक राशि, त्वरित निर्णय लेती है क्योंकि अग्नि तत्व राशि है। वृश्चिक राशि भी जल तत्व राशि है, उसमें आक्रामकता कम है, सूझबूझ है, वो बहुत समझ और विवेक से काम करती है। और मंगल अग्नि तत्व है, तो मेष राशि का स्वामी है, तो मेष राशि अग्नि तत्व राशि है और धनु राशि भी अग्नि तत्व राशि है। धनु राशि बृहस्पति की मूल त्रिकोण राशि और अग्नि तत्व राशि, लेकिन बहुत ही संतुलन, सहज, विवेकशील और धैर्य से काम करने वाली राशि। कार्य के प्रति पैशन है, जोश है, लेकिन सूझबूझ के साथ। धनु राशि में नीति है, नियम है, सिद्धांत है, आदर्श है और लक्ष्य के लक्ष्य को पाने की एक दृढ़ इच्छा है। अग्नि तत्व राशि है, क्रोध नहीं, समझदारी है, लक्ष्य के प्रति आगे बढ़ने की एक एक उमंग है। जब आक्रामक ग्रह मंगल जब इसमें प्रवेश करेगा तब अपना यहाँ ये रूप बदल देगा। अपने क्रोध को छोड़ने के लिए मंगल धनु राशि में मजबूर होगा, क्योंकि धनु राशि की शैली देखकर मंगल यह महसूस करेगा कि जिस राशि में प्रवेश कर रहा है वो बहुत ही गंभीर और समझदार राशि है, विवेकशील राशि, बुद्धि से काम कर रही है। उसमें मंगल पूरी तरह से ढलने का प्रयास करेगा। और शुक्र पहले से धनु राशि में वक्री अवस्था में संचरण करे। शुक्र भी नैसर्गिक शुभ ग्रह है भाई, भले वो मंगल से ना दोस्ती ना दुश्मनी है, लेकिन शुक्र विलासिता का प्रतीक है। मंगल और शुक्र की जो विलासिता धनुराशि कंट्रोल करेगी, और जब शुक्र जब मार्गी हो जाएंगे तब मंगल के साथ शुभ फल भी प्रदान करेंगे। थोड़ा सा ये और जान लीजिए कि मंगल कौन से नक्षत्र में है। 16 जनवरी से लेकर 4 फरवरी तक मंगल मूल नक्षत्र में संचरण करेंगे और मूल नक्षत्र का स्वामी केतु है। और ज्योतिष का सूत्र कहता है कि कुंज सब केतु, मंगल और केतु का प्रभाव एक से रहता है। यदि जातक की जन्म कुंडली मंगल शुभ है तो केतु का प्रभाव भी शुभ रहेगा, तो केतु यहां अच्छे फल प्रदान करेगा। 4 फरवरी से 22 फरवरी तक पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में मंगल का संचरण होगा। पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र शुक्र का नक्षत्र है और शुक्र सुख समृद्धि विलासिता का प्रतीक है। संभाल कर चलना होगा। अब सामाजिक और वैवाहिक रिश्तों की थोड़ी सी कदर करनी पड़ेगी क्योंकि सर्कल बढ़ेगा। यहां शुक्र के साथ होने से मंगल का जो मिजाज है वो थोड़ा सा रसिक होगा, जो आपके लिए तकलीफदायक हो सकता है। फटाफट निर्णय लेगा, चाहे रिश्ते हो चाहे कारोबार हो, निजी जीवन में व्यक्तिगत रूप से कोई मसला है ये तुरंत निर्णय लेगा। सगाई की बात तुरंत शादी, ऐसा सोचेगा। कोई भी काम तुरंत करना चाहेगा। सावधानी, थोड़ा सा सावधानी। और 22 फरवरी से 26 फरवरी तक उत्तराषाढ़ा नक्षत्र यानी सूर्य से नक्षत्र में संचरण करेंगे। यहां मंगल ज्यादा आक्रामक रहेगा, सास दिखाएगा, तो संभलना होगा। जो मेरी समझ है, जो मेरी गणना है, जितना मैं जानता हूं, तो ये 40 दिन कला, media, property, film industry, tourism, ऊर्जा का जो क्षेत्र है उसमें यदि सूझबूझ से थोड़ा सा काम किया तो सफलता दामन चूमेगी। मंगल का धनुराशि में गोचर आपके व्यक्तित्व में दृढ़ता लाएगा। अध्यात्म रुझान के साथ साथ व्यक्तिगत व्यवहार पक्ष मजबूत होगा और विचारों में दार्शनिकता और तार्किकपना भी लाएगी, तर्क लेकर आएगी। एक बात ध्यान रखना साथियों, मंगल आरोही अवस्था में अपनी उच्च राशि मकर की ओर प्रवेश कर रहे हैं तो बहुत उत्तम फल देंगे। लेकिन कुछ ग्रह योगायोगों को, सारे कॉम्बिनेशन को देखे इस समय जो मैदनी ज्योतिष कहती है, तो ये जो 40 दिन है, जो हमारे राष्ट्र के कर्णधार हैं, जो उच्च पदों पर विराजमान हैं, उन्हें थोड़ी सा शालीनता का प्रवेश परिचय देना होगा। संवाद में, शब्दों में शालीनता नहीं होने की वजह से सांप्रदायिक स्वार्थ में कमी आ सकती है। राष्ट्र हित में सोचना चाहिए। वृषभ राशि में राहु का संचरण है, सूर्य, शनि और बुध मकर राशि में संचरण करें और राहु की सूर्य पर भी दृष्टि है। ऐसी अवस्था में राजनीतिक परिप्रेक्ष्य संभल कर चलने का है। इस मामले को लेकर थोड़ी सी उठापटक जरूर है और सावधानी बरतनी चाहिए। मैदनी ज्योतिष के अनुसार बहुत जरूरी है राष्ट्र हित में सोचना और प्रिवेंशन बेटर देन क्योर, इस बात का ध्यान रखना है कि कोरोना बहुत फैल रहा है, मास्क लगा कर रखें, दूरी रखें, पब्लिक स्थान पर ज्यादा भीड़ नहीं हो तो अच्छा होगा, क्योंकि अभी 13 फरवरी तक तक ऐसा लगता है कि हमें सबको सावधानी बरतनी चाहिए। नक्षत्र गणना यही कह रही। अब मैं मंगल का धनुराशि में प्रवेश और शुक्र के साथ संचरण, 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा इस विषय पर आ रहा हूं। पुनः याद दिला रहा हूं कि ये नक्षत्र गणनाओं का आकलन मेरा अनुभव है और ये जो राशिफल है वो आपकी नाम राशि, आपकी जन्म राशि पर आधारित है। और सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए लग्न और अष्टम भाव का स्वामी होकर मंगल धनु राशि में वक्री शुक्र के साथ नौवें भाव में संचरण करेगा। नौवां भाव धर्म का भाव है। शुक्र धनु राशि में 29 जनवरी को मार्गी होगा। नवम भाव भाग्य स्थान, धर्म का भाव, पिता का भाव, अंतर्राष्ट्रीय यात्राओं का और लंबी यात्राओं का भाव है। मित्रों साथियों, मंगल स्वराशि वृश्चिक में अष्टम भाव में संचरण कर रहे थे। ये उनकी अपनी राशि थी। कड़ी मेहनत, परिश्रम में कोई कमी नहीं थी, लेकिन आक्रामक स्वभाव के कारण निर्णय क्षमता कमजोर थी। जल्दबाजी में निर्णय लिए, ऐसी अवस्था में जो मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पाया। परंतु अब धनुराशि में मंगल धैर्य और संयम और सूझबूझ का परिचय देगा और कामों में क्वालिटी आएगी। मेष राशि वालों के लिए इस अवधि में अपनी जिम्मेदारियों के प्रति अधिक संवेदनशील रहेंगे, कार्यकुशलता में वृद्धि होगी, जिसके परिणाम स्वरूप कारोबार और नौकरी और कामकाज में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। संभव है इस दौरान नवीन परियोजनाओं पर काम करने का अवसर मिले। कार्य व्यवसाय में अच्छे संबंधों की वजह से कार्य क्षमता में बढ़ोतरी होगी और लाभ मार्ग प्रशस्त होगा। आर्थिक सुदृढ़ता मनोनुकूल रहेगी और आय के साधन बढ़ेंगे और नवीन कार्य की योजनाएं सफल रहेगी। नौकरी में सफलता मिलेगी। यदि आप नए जॉब में परिवर्तन का प्रयास कर रहे हैं उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। आपको नौकरी में उन्नति कारक नई जिम्मेदारियां मिलने से मन प्रफुल्लित और प्रसन्नचित रहेगा। पारिवारिक जनों का रवैया बेहद सकारात्मक और सहयोगी आपके प्रति रहेगा। दाम्पत्य जीवन में सुखद सौहार्द बना रहेगा और छोटे भाई बहनों के साथ मन में उत्साह बढ़ेगा। हाँ, ये संभव है थोड़ा सा कि खर्चा बढ़ सकता है या पिता के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी सी चिंता हो सकती। आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, मन में उमंग और उत्साह रहेगा। आप विद्यार्थी और शिक्षा के क्षेत्र में बेहतरीन परिणाम प्राप्त होंगे। प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिलेगी। परीक्षा परिणाम मनोनुकूल लेंगे। युवा इस समय कैरियर को लेकर कुछ नया करना चाहते हैं तो लाभ के अच्छे संकेत नजर आ रहे हैं। क्या उपाय करें? मेष राशि वालों, ये 40 दिन मंगल के हैं, तो इन 40 दिनों में एक नियम बना लीजिए। हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत एक पाठ संकट मोचन हनुमान अष्टक का सूर्योदय से पूर्व और सूर्यास्त के बाद जरूर करें, आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। मेष राशि वालों, यदि आपके लिए संभव हो तो हर रोज श्रद्धानुसार गुड़ गाय को अपने हाथ से खिलाएगा, उत्तम फलों की प्राप्ति होगी। नमन में बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए सातवें और बारहवें भाव का स्वामी होकर मंगल धनु राशि में वक्री शुक्र, जो उनकी वृषभ का राशि अधिपति है, अष्टम भाव में संचरण करेगा और शुक्र धनु राशि में 29 जनवरी को मार्गी होगा। अष्टम भाव रहस्य का भाव है, पैतृक संपत्ति का भाव है, अप्रत्यक्ष घटनाएं हैं और पीड़ा भी अष्टम भाव में देखी जाती है, आयु भी अष्टम भाव में देखा जाता है। कामकाज की बात करूं, नौकरी की बात करूं, कारोबार की बात करूं, आर्थिक दृष्टिकोण से बात करूं, समय आपके लिए ठीक रहेगा। अचानक रुके हुए धन की प्राप्ति होगी, परंतु कार्य क्षेत्र में उच्च अधिकारियों व साथियों का मनोनुकूल मनोनुकूल साथ नहीं मिलने की वजह से मानसिक परेशानी और बेचैनी झेलनी पड़ सकती है। यदि आपने संयम रखा, धैर्य रखा और वेट एंड वॉच किया तो सफलता आपका दामन चूमेगी। अपनी योजनाओं को गुप्त रखें तो बहुत बेहतर होगा। यदि राजनीति के क्षेत्र में है तो दिल की बात बहुत जल्दी लोगों के सामने प्रकट नहीं करें, माहौल देखकर अपनी बात रखेंगे तो सफलता आपका दामन चूमेगी। और आवश्यकता से अधिक बोलना आपके लिए नुकसानदायक रह सकता है। लोगों की सुने ज्यादा और बोले कम, और ऐसा नहीं किया तो गुप्त शत्रु आपका फायदा उठा सकते हैं। जो आपके प्रतिद्वंदी है उनसे बच के रहना बहुत जरूरी। पूर्ण सचेत, सूझबूझ और बुजुर्गों की सलाह लेकर आगे बढ़ेंगे तो अच्छा रहेगा। पारिवारिक दृष्टिकोण से समय संवेदनशील है। कार्यों में व्यस्त रहने की वजह से घर में समय नहीं देने से थोड़ा सा असहज महसूस करेंगे परिवार वाले लोग। परिवार का माहौल थोड़ा सा अशांत हो सकता है। ऐसे में आपको अपनी सभी जिम्मेदारी को समझते हुए अपने कार्य और परिवार के बीच में तालमेल बिठाने की आवश्यकता होगी। निजी संबंधों में साथी के साथ मित्र बनकर रहे, छोटी छोटी बातों को इग्नोर करें। तर्क, विवाद और गुस्से की बजाय सकारात्मक रवैये के साथ प्रेम से समझाने का प्रयास करने से लाभ मिलेगा। अपनी सेहत को लेकर थोड़ा सा सतर्क रहने की जरूरत है वृषभ राशि वालों। स्वास्थ्य संबंधी तकलीफों का सामना करना पड़ेगा, विशेष रूप से उच्च रक्तचाप, यूरिनल संबंधी प्रॉब्लम, कब्ज, अपच, पाइल जैसी कोई प्रॉब्लम है तो तुरंत तुरंत चिकित्सा का सहारा लीजिए। क्या उपाय करें वृषभ राशि वालों इन 40 दिनों के लिए? तो मंगल के बीज मंत्र और शुक्र के बीज मंत्र का जाप करें। ओम क्राम क्रीम क्राम श भौमाय नमः और ओम द्राम द्रीम द्राम श शुक्राय, शुक्र और मंगल के बीज मंत्र का जाप करें। मंगल आपके शांत रहे, इसके लिए आप हर मंगलवार को श्रद्धानुसार गुड़ गौशाला में दान दीजिएगा, कष्ट कम आएगा। हनुमान जी की पूजा करना भी आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। मृत्युंजय मंत्र का जाप करना भी आपके लिए अच्छा रहेगा। किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को मंगलवार के दिन साबुत मसूर का दान देना भी उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए छठे और ग्यारहवें भाव के स्वामी होकर मंगल वक्री शुक्र के साथ धनु राशि सप्तम भाव में संचरण कर रहे हैं। शुक्र धनु राशि में उनतीस जनवरी को मार्गी होगा। सप्तम भाव डेली डेली, डेली कामकाज का भी, डेली हर रोज का पैसा कैसे आए ये सप्तम भाव में देखा जाता है। पार्टनर सप्तम भाव में, साझेदार सप्तम भाव में देखा जाता है। कामकाज सारे जो है वो सप्तम भाव में देखा जाता है। जीवन साथी भी सप्तम भाव और विवाह का भाव भी सप्तम भाव है। तो सप्तम भाव के मैं जो संचरण कर रहा उस हिसाब से मैं देखूं तो समय तो ठीक है भाई। बिगड़े कार्य में सुधार होगा, लेन देन के मसले हल होंगे। पिछली कई समय से रुकी हुई कारोबारी योजनाओं को पूरा करने का अनुकूल समय, पार्टनरशिप का लाभ मिलेगा, साझेदारी के साथ विचार विमर्श करने का मौका मिलेगा और धन लाभ की बढ़ोतरी होगी। नई कारोबारी योजनाएं की ओर अग्रसर होंगे, कारोबारी यात्राएं लाभकारी होगी, नई सौदा का लाभ मिलेगा और आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। अपनी क्षमता और सामर्थ्य को दिखाने का अवसर मिलेगा। पारिवारिक सदस्यों को साथ लेकर चलेंगी और जीवन साथी से संबंध थोड़े से प्रतिकूल न रहे इस पर काम करेंगे तो और अच्छा रहेगा। बेहतर परिणाम प्राप्त करने के लिए खुद को शांत रखें, पारिवारिक मसलों को तुल नहीं देंगे तो मिथुन राशि वालों के लिए ये 40 दिन शुभ है। क्या उपाय करें?
हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म निर्दोष स्नान उपरांत हनुमान जी के श्री चरणों में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए और एक गुलाब का पुष्प अर्पित करिए। मंगलवार के दिन हनुमान जी का ध्यान करते हुए श्रद्धा भाव से व्रत करें, नमक का सेवन नहीं करें, एक समय भोजन करें, भूमि शयन करें और व्रत जब खोले गुड़ या गुड़ से बने हुए हलवे से व्रत खोलेंगे तो बड़ा शुभ रहेगा। नमन और बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए पांचवें और दसवें भाव का स्वामी होकर मंगल धनु राशि में वक्री शुक्र के साथ छठे भाव में संचरण कर रहा है। शुक्र धनु राशि में उनतीस जनवरी को मार्गी होगा। छठा भाव शत्रु का भाव है, कर्जा का भाव है, रोग का भाव है, प्रतियोगिता का भाव है, नौकरी का भाव है। तो कामकाज, कैरियर, कारोबार के दृष्टिकोण से समय जिस तरह का है, मेहनत से सफलता आपका दामन चूमेगी। हाँ, अपने स्वभाव में थोड़ा सा जिद्दीपना हो सकता है, अड़ियल स्वभाव हो सकता है, जिसके कारण आसपास के लोगों से मतभेद हो सकता है, इससे बचना चाहिए। सलाह यह कि इस समय साथ काम करने वाले लोगों के साथ संवाद करते समय वाणी में मिठास और विचारों में थोड़ी सी लचीलापना रखेंगे तो अच्छा रहेगा। और ऐसा आपने रखा तो शत्रु चाहकर भी आपका नुकसान नहीं कर सकता। भाग्य आपके पक्ष में करवट ले रहा है। अपने लक्ष्य और परिश्रम पर ध्यान दीजिए। कार्यस्थल पर आपकी कार्य क्षमता और वर्चस्व बढ़ेगा। लोगों का आपके प्रति विश्वास बढ़ेगा। विभागीय परीक्षा, इंटरव्यू, प्रतियोगिता में अच्छे अवसर का संकेत नजर आ रहा है। आप बेरोजगार रोजगार मिलेगा और नौकरी में तो उन्नति का अवसर प्राप्त होगा। इस समय जीवन की महत्वपूर्ण योजनाएं, लक्ष्य को प्राप्त करने में आप सफल हो सकते हैं। बस अपने भावनात्मक, इमोशनल जो भाव है उन पर कंट्रोल रखना है। घर परिवार में धार्मिक और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे और परिवार का साथ आपको देना चाहिए। सामाजिक सेवा का अवसर मिलेगा, सामाजिक वर्चस्व बढ़ेगा। स्वास्थ्य को लेकर आप संतुष्ट रहेंगे, फिर भी हड्डी और त्वचा को लेकर कोई तकलीफ है तुरंत चिकित्सा का सहारा लीजिए। परिवार में पिता का सहयोग मनोनुकूल रहेगा, परंतु उनके स्वास्थ्य को लेकर आपको चिंता जरूर है और पिता के स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं बरतें। क्या उपाय है? कर्क राशि वालों, भगवान शिव की उपासना। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। शिव गायत्री का जाप करते हुए हर रोज प्रातःकाल जल, गंगा जल और उसमें थोड़ी सी मिश्री डालकर भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित करिए। शिव गायत्री का जाप करिएगा और हर रोज एक, दो, पांच, सात जितनी आपकी श्रद्धा, किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को भोजन जरूर कराइएगा, आपके लिए बड़ा लाभकारी रहेगा। नमन बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए चौथे और नौवें भाव का स्वामी होकर मंगल धनु राशि में वक्री शुक्र के साथ पंचम भाव में संचरण कर रहा है। शुक्र धनु राशि में उनतीस जनवरी को मार्गी होगा और पंचम भाव संतान का भाव है, प्यार का भाव है, शिक्षा का भाव। सिंह राशि वालों के लिए कामकाज, कारोबार, कैरियर के लिहाज से समय आपके लिए अनुकूलता का संकेत दे रहा है। कार्य क्षेत्र में नई चीजों में निवेश करने आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होगा। कारोबार में सही रणनीति के अनुसार आगे बढ़ेंगे, जिससे आपको हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी। यदि आप नौकरी में हैं या आप नई जॉब की तलाश कर रहे हैं, दोनों स्थिति आपके लिए अच्छे अवसर का संकेत दे रही है। आपके अंदर सुथरी, साफ सुथरी प्रतिस्पर्धा की भावना में वृद्धि होगी। इस दौरान आप अपने विचारों और अपने सुझावों को लेकर बहुत स्पष्ट और बहुत सी पारदर्शी होंगे, जिससे आपको मनोनुकूल फलों की प्राप्ति होगी।
इस दौरान आपके भीतर में सामान्य से अधिक ऊर्जा रहेगी, जिससे आप अपने कार्य क्षेत्र में अधिक संगठित होते हुए विकास और उन्नति और आर्थिक सुरक्षा अर्जित करने में सफल होंगे। कहीं से अप्रत्याशित धन प्राप्ति का योग भी है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत मजबूत होगी। परिवार के लिहाज से समय आपके लिए अच्छा संकेत दे रहा है, परंतु स्वभाव की कठोरता की वजह से पारिवारिक वातावरण में थोड़ी सी तल्खी है और इससे बचना चाहिए। निजी जीवन की बात करूं तो जीवन में नए मित्र के आने की आहट मिल रही है और यदि आप शादीशुदा है तो वैवाहिक जीवन की पवित्रता को खंडित नहीं करें, परेशानी हो सकती है। विद्यार्थियों को इस समय शिक्षा के दृष्टिकोण से कठिन परिश्रम और मेहनत का संकेत नजर आ रहा है। आप उच्च शिक्षा के क्षेत्र में हैं तो अभिभावकों और शिक्षकों का सहयोग आपको अच्छा रहेगा। थोड़ी सी मेहनत करिए, सफलता मिल जाएगी। स्वास्थ्य में उदर संबंधी बीमारी का संकेत नजर आ रहा है, यानी पेट संबंधी कोई परेशानी, अपच है, गैस है, गैस्ट्रिक है, थोड़ा सा खान पान पर ध्यान देंगे तो और अच्छा रहेगा। सिंह राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सर्वप्रथम हनुमान जी के श्री चरण में आठ गुलाब के पुष्प, हर मंगलवार को हनुमान जी को चोला चढ़ाइए, अभिषेक करिए। और यदि आप हर रोज रात्रि में एक पाठ सुंदरकांड का करते हैं, हर रोज या मंगलवार के दिन, या फिर हर रोज संकट मोचन हनुमान षष्ठी या बजरंग बाण का पाठ करेंगे तो जीवन में खुशियां मिलेगी। और ये चालीस दिन है बड़े अच्छे, थोड़ी सी मेहनत कर दी और सफलता मिल जाएगी, स्थिरता आ जाएगी और लाभ मिलेगा। नमूने में बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए तीसरे और आठवें भाव का स्वामी होकर मंगल धनु राशि में वक्री शुक्र के साथ चौथे भाव में संचरण कर रहा है। शुक्र धनु राशि में उनतीस जनवरी को मार्गी होगा। चौथा भाव मानसिक संतुष्टि है, माता का है, सुख समृद्धि का है, भूमि भवन का है, वाहन का है और विलासिता का है, घर के वातावरण का भाव भी चौथा भाव ही है। कामकाज की बात करूं, कारोबार की बात करूं, व्यवसाय की बात करूं तो समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। आप इस समय ऊर्जा, उत्साह और दृढ़ संकल्प से भरे रहेंगे। आप अपनी सभी योजनाओं पर प्रभावी रूप से कार्य करने में सक्षम होंगे। जमीन, प्रॉपर्टी की खरीद या बिक्री के संबंधी कार्यों में अच्छा लाभ अर्जित करेंगे। लेकिन इस मामले में अपने से बड़ों या विशेषज्ञों की सलाह अवश्य लें ताकि आप बेहतर सौदा कर उसमें लाभ अर्जित कर सकें। यदि आप नौकरी में है, चाहे वो सरकारी नौकरी हो चाहे प्राइवेट जॉब हो, समय अनुकूल है। कार्यक्षेत्र की स्थिति आपके मन अनुकूल रहेगी। वेतन बढ़ सकता है, इंक्रीमेंट मिल सकता है और एक से अधिक जगह पर काम करने का मौका भी मिल सकता है। विशेष रूप से साझेदारी में व्यापार कर रहे जातकों को इस दौरान लाभ और मुनाफा अर्जित करने का मौका मिलेगा और अधिक बेहतर परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। आपको आपके आसपास का सामाजिक और पारिवारिक वातावरण के प्रति थोड़ा सजग रहना पड़ेगा। अनावश्यक वाद विवाद, तर्क, मानसिक तनाव देगा, इससे बचना चाहिए। पारिवारिक मसलों में दूरदर्शिता से निर्णय लेना बहुत जरूरी है। छोटे भाई बहन और संतान पक्ष पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है और स्वास्थ्य के लिहाज से यह समय सावधानी का संकेत दे रहा है। साथ ही घर के बड़े बुजुर्गों के स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दीजिए, विशेषकर माता पिता के स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं बरते। और माता का स्वास्थ्य थोड़ा सा बिगड़ सकता है, माता के स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दीजिएगा। नमूना रहे, क्या उपाय करें?
हर मंगलवार दिन श्रद्धानुसार गुड़ लाल वस्त्र में बांधकर किसी निर्धन गरीब विधवा स्त्री को दान में दे दीजिएगा, बड़ा शुभ रहेगा। कन्या राशि वालों, यदि प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत घर की पहली रोटी पर गुड़ थोड़ा सा रखकर अपने ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज सात बार उसारी और गाय को खिला दीजिएगा और ये चालीस दिन रोज करके देख लीजिएगा, सारे कष्ट सारी परेशानी से आपको छुटकारा मिलेगा। नमन में बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए दूसरे और सातवें भाव का स्वामी होकर मंगल धनु राशि में तुला राशि के स्वामी वक्री शुक्र के साथ तीसरे भाव में संचरण करेगा। शुक्र धनु राशि में उनतीस जनवरी को मार्गी होगा और तीसरा भाव सास का भाव है, पराक्रम का भाव है, छोटे भाई बहनों का भाव है, कम्युनिकेशन का भाव है, यात्रा का भाव है। यह समय कारोबार और नौकरी के लिहाज से अनुकूलता और लाभ का संदेश दे रहा है। मनोवांछित सफलता के साथ साथ मनोबल और आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। लाभदायक छोटी मोटी कारोबारी यात्राओं का अच्छा योग है। आपको अपने कार्य विस्तार करने का मौका मिलेगा। व्यापार में नए संबंधों का लाभ मिलेगा। कारोबार में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे और आर्थिक स्थिति पहले से मजबूत होगी। यदि आप नौकरी में हैं तो सफलता आपका दामन चूमेगी। आप अपने कार्यस्थल पर लक्ष्य को पूरा करने के लिए सहकर्मियों के साथ मिलकर काम करेंगे आपको सफलता मिलेगी। और जो लोग आपके साथ काम करें, आपके नीचे काम करें, आपके ऊपर तालमेल अच्छा रहेगा। लेकिन इसके साथ साथ ही अपने कंधों पर नई जिम्मेदारियों का बोझ उठाने के लिए आप तैयार रहना होगा। कोई नई जिम्मेवारी मिल सकती। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण समय आपके पक्ष में संकेत दे रहा है। घर परिवार में सदस्यों के बीच में अनावश्यक टकराव की स्थिति से छुटकारा मिलेगा। यदि आप अविवाहित हैं तो विवाह का योग है और निजी संबंधों में प्रगाढ़ता का संकेत नजर आ रहा है। हाँ, एक बात जरूर कहना चाहता हूं, कानूनी मसलों पर लापरवाही नहीं बरतें। क्या उपाय करें? हर हर मंगलवार दिन हनुमान जी को चोला चढ़ाइए। मंगलवार दिन कंजकों को बूंदी का प्रसाद बांटे और प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सूर्य उदय से पूर्व ब्रह्म मुहूर्त में हर रोज एक हनुमान चालीसा का पाठ करें और ओम हम पवनंदनाय स्वाहा इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए लग्न और छठे भाव का स्वामी होकर मंगल धनु राशि में वक्री अवस्था में शुक्र के साथ दूसरे भाव में संचरण कर रहे हैं। वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल है और लगन भाव में वृश्चिक राशि विराजमान है, तो लगन और छठे भाव का स्वामी होकर कहां बैठा है? दूसरे भाव में। और शुक्र धनु राशि में उनतीस जनवरी को मार्गी होगा। दूसरा भाव धन का भाव है, कुटुंब का भाव है, वाणी का भाव है, बैंक बैलेंस का भाव है, स्वाद और भोजन का भाव है। तो यदि ध्यान से देखे तो इस समय कामकाज कारोबार में लगे जातक जातिकाओं के लिए यह समय सफलता का संकेत दे रही है, परंतु इसमें किंतु परंतु भी है। जैसे इस समय जो संसाधन आपके पास में है उसका उचित प्रयोग करें, लाभ कमाए, निवेश नहीं करें। जो आपके पास है उनका अच्छा उपयोग करिएगा, बैंक आदि से कर्जा नहीं ले। साथ ही व्यवसाय और कामकाज में प्रतिस्पर्धा में ईर्ष्या और जलन का भाव नहीं रखना चाहिए, सुथरी प्रतिस्पर्धा रखे। शत्रु से भी दुश्मनी रखना ठीक नहीं हो। लाभ प्राप्ति के लिए कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम का संकेत नजर आ रहा है। ये अलग बात है कि उसमें आप कमी नहीं रहेंगी, आप आपकी आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, गुजारा धन की प्राप्ति भी होगी, परंतु संयम और धैर्य से काम करना बहुत जरूरी। जल्दबाजी से बचना होगा तभी आपको लाभ मिलेगा। और पूर्व में से भी जो निलंबित पड़ी हुई परियोजनाएं हैं, जो अभी आप रोक रखे, उन्हें अभी रोके रखना है, उन्हें शुरू नहीं करना। यदि कोई पुश्तैनी कारोबार है तो धन प्राप्ति के अच्छे अवसर नजर आ रहे हैं, परंतु इस समय नवीन परियोजना में धन निवेश करना लाभ का संकेत नहीं दे रहा। लाभ कमाने के लिए इस समय शॉर्टकट जरिया समस्याओं का संकेत दे रहा है, शॉर्टकट तरीका नहीं अपनाना। और परिवार के लिहाज से भी समय संयम बरतने का संकेत दे रहा है। जीवन साथी की भावनाओं की कदर करें, जीवन साथी के ऊपर अपने विचार नहीं ला दें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। यदि आप समझौतावादी नीति अपनाएं और जीवन साथी के प्रति समर्पित भाव से रहने का प्रयास करें तो आपके लिए उत्तम समय है। इस उठापटक के बावजूद भी स्वास्थ्य अनुकूल रहेगा, आत्मबल मजबूत रहेगा। स्वस्थ मन, स्थिर दिमाग और मजबूत मनोबल की वजह से हर चुनौती का सामना करने में आप सक्षम रहेंगे। नमो नारायण। क्या उपाय करें? लगातार लगातार 16 जनवरी से लेकर 11 दिन वट वृक्ष की जड़ में मीठा दूध अर्पित करिएगा और मंगलवार के दिन श्रद्धानुसार कच्चा दूध कंजक को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमो नारायण। बात करते हैं धनुराशि। धनुराशि वालों, पांचवें और बारहवें भाव का स्वामी होकर मंगल धनु राशि में वक्री शुक्र के साथ लगन भाव से संचरण कर रहा है और शुक्र धनु राशि में 29 जनवरी को मार्गी होगा। लगन भाव यानी आप स्वयं, आपका व्यक्तित्व, आप पूरा आपसे संबंध रहता है और लगन में बैठना बहुत शुभ माना गया है। मंगलदेव की लगन भाव में उपस्थिति आप में जोश और स्फूर्ति का संचार करेगी, आत्मविश्वास में बढ़ोतरी करेगी, व्यवसाय में कुछ नया करने का मन बनेगा और नवीन योजनाओं का लाभ मिलेगा। व्यवसाय में जोखिम उठाने का आर्थिक फायदा होगा। आप पहले की अपेक्षा अधिक मजबूत, प्रखर और आत्मविश्वासी होकर काम करेंगे। कारोबार में अपनी कला और कौशल और बुद्धि के बल पर तरक्की की सीढ़ियां आसानी से चढ़ेंगे। ये गोचर आपके लिए शुभ परिणाम का संकेत दे रहा है। आप में उत्साह में वृद्धि होगी। यदि आप नौकरी में है, यदि आप सरकार की प्रशासनिक पदों पर विराजमान है या आप उच्च पदों पर बैठे हैं, आप कहीं के सीईओ हैं, एमडी हैं, मैनेजर हैं, आपके लिए अच्छा संकेत है। कार्यस्थल पर आपको मनोनुकूल कार्य करने का अवसर मिलेगा। आय की वृद्धि के साधनों में बढ़ोतरी होगी। पारिवारिक रूप से आपको अनुकूल फलों की प्राप्ति के साथ साथ पारिवारिक वातावरण बहुत अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य के मोर्चे पर समय आपके साथ है, परंतु फिर भी स्वास्थ्य संबंधी छोटी मोटी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, विशेषकर पाचन तंत्र से जुड़ी हुई। तो चिकित्सा में लापरवाही नहीं करें। क्या उपाय करें? 16 जनवरी से लेकर लगातार 40 दिन जो गली में कुत्ते घूमते हैं, श्रद्धानुसार दूध पिला दीजिएगा या गुड़ डालकर मीठी रोटी बनाई और कुत्ते को अपने हाथ से खिलाएगा। बड़ा शुभ उपाय बता रहा हूं और इससे आपके सारे कष्ट मिट जाएंगे। नमन। और बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए चौथे और ग्यारहवें भाव का स्वामी होकर मंगल धनु राशि वक्री शुक्र के साथ बारहवें भाव में संचरण कर रहा है।
शुक्र धनु राशि में उनतीस जनवरी को मार्गी होगा और बारहवां भाव इन्वेस्टमेंट का है, विदेश का है, खर्चों का है, मोक्ष का है, अध्यात्म का है। मंगलदेव की द्वादश भाव की उपस्थिति आपके लिए अनुकूलता का संकेत नहीं दे रही है भाई, जिसके चलते आप इस समय ऊर्जा, उत्साह और दृढ़ संकल्प की कमी महसूस करेंगे। बढ़ता काम का बोझ और प्रतिकूल आर्थिक परिस्थितियां मन पर तनाव पैदा करेगी। आय के स्रोतों की कमी के कारण सामाजिक व्यवस्था में उतार चढ़ाव का संकेत नजर आ रहा है। पैसे टके को लेकर आपकी आपसी रिश्तों में कटुता का प्रबल संकेत है, सोच समझ कर निर्णय ले, इसमें बहुत जरूरी है। वयोवृद्ध साथी, सलाहकार, सहकर्मी और जिन पर आप विश्वास करते हैं उन उनके साथ रिश्तों में तलखी नहीं आए और उनकी बातों पर विशेष ध्यान रखें, उनकी बातों को सुने, उनकी सलाह को माने, आपके लिए अच्छा रहेगा। ये समय पारिवारिक दिक्कतों का भी, भी पारिवारिक जीवन में संघर्ष की समस्या है नजर आ रही, संघर्ष हो सकता है। आपके स्वभाव की कठोरता और चिड़चिड़ापन आपके व्यक्तिगत जीवन को प्रतिकूल प्रभावित करेगा, ध्यान रखिएगा। जीवन साथी से तालमेल मिलाकर चलना बहुत जरूरी, मनमुटाव नुकसान देगा। स्वास्थ्य को लेकर आपको विशेष सावधानी बरतनी पड़ेगी। घर में किसी वयोवृद्ध सदस्य के स्वास्थ्य में प्रतिकूलता का प्रबल संकेत है, चिकित्सा में लापरवाही नहीं बरतें। सारी उठापटक और परेशानियों के बावजूद भी मैं आपसे एक बात जरूर करूं, यदि आप संयम धैर्य से काम ले और अपना मनोबल कमजोर नहीं रखे और जिस काम में आपकी मास्टरी है उस काम पर ज्यादा ध्यान दे तो सफलता आपकी दामन चूमेगी, आपको धन मिलेगा ही मिला। जैसे प्रॉपर्टी सेल परचेज, ये आपके लिए बहुत अच्छा काम है। विदेश से रिलेटेड कोई काम आपके लिए बहुत अच्छा है। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का काम यदि आप करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है, इससे धन की आवक होगी और आपको सफलता मिलेगी। कंस्ट्रक्शन भी आपके लिए अच्छा है, ट्रांसपोर्ट भी आपके लिए अच्छा है, खनन में भी आपको अच्छा है, इस पे आप ध्यान दीजिएगा। लेकिन आप धैर्य और संयम से रहेगा, सफलता मिलेगी। आपका उपाय खाली यही है कि आप शांत रहिए, वेट एंड वॉच करिए और समय पर काम कर लीजिएगा, धन मिल जाएगा। क्या उपाय? हर शनिवार को श्रद्धानुसार सरसों का तेल वयोवृद्ध व्यक्ति जिनकी 60 साल से अधिक उम्र है, गरीब है, निर्धन है, जरूरतमंद है, उसे आप दान में दें 1.25 किलो तेल। और मंगलवार के दिन किसी विधवा स्त्री को साबुत मसूर की दाल, जो साबुत मसूर है, वो श्रद्धानुसार दान में देंगे तो बड़ा अच्छा रहेगा। और ये लगातार 40 दिन देना, शनिवार और मंगलवार। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए तीसरे और दसम भाव का स्वामी होकर मंगल धनु राशि में वक्री शुक्र के साथ 11वें भाव में संचरण कर रहा है और शुक्र धनु राशि में उनतीस जनवरी को मार्गी होगा। और 11वां भाव आय का भाव है, इच्छाओं का भाव है, लाभ का भाव है। तो 11वें भाव में मंगलदेव की जो स्थिति है वो आर्थिक लाभ के अवसर आपको देगी। इस दौरान आपको अपने पूर्व में किए गए हर निवेश से अच्छा मुनाफा अर्जित करने का मौका मिलेगा और आप अपने पूर्व के सभी अधूरे पड़े कार्यों को गति देने में इस समय आप सक्षम रहेंगे। आपकी बाधाएं दूर होगी। आर्थिक जीवन के लिहाज से आपको अच्छा अच्छा लाभ मिलने का संकेत नजर आ रहा है। यदि आप नौकरी में हैं तो अच्छा रहेगा। अनावश्यक बाधा उठा पटक में थोड़ी सी कमी आएगी, उन्नति के अवसर मिलेंगे, धन संबंधी मसले भी हल होंगे और कार्य में इच्छा अनुसार लाभ भी मिलेगा। कार्यस्थल पर आपका हर कार्य को अपनी मेहनत और लगन से पूरा करने में आप सफल रहेंगे और जिसके परिणाम से आपको भरपूर प्रशंसा और प्रसिद्धि की प्राप्ति भी होगी।
कार्यस्थल पर आपको इस गोचर के दौरान कई नई जिम्मेदारियां भी मिल सकती। खेल से जुड़े जातकों को विशेष लाभ की प्राप्ति का संकेत नजर आ रहा है। इसके साथ ही आपको कार्यस्थल पर अपने वरिष्ठ अधिकारियों से बातचीत में थोड़ा सचेत रहने की आवश्यकता है। वार्तालाप में शब्दों का चयन बहुत जरूरी है। यदि शब्द अच्छे नहीं रहे तो कुछ विपरीत परिणाम भी आपको देखने को मिलेंगे। डॉक्यूमेंट्स, कोर्ट कचहरी के मसलों को लेकर थोड़ा सा सावधान। हाँ, पारिवारिक सामाजिक दृष्टिकोण से समय अनुकूल रहेगा और जीवन साथी का अच्छा साथ मिलेगा और स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। क्या उपाय करें? श्रद्धानुसार गुड़ और चना गरीब जरूरतमंद लोगों में बांटिए या जंगल में जाकर, रोड पे कहीं नहीं, जंगल में जाकर बंदरों को खिलाना बड़ा लाभदायक रहेगा। नमन। और बात करते हैं मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए दूसरे और नौवें भाव का स्वामी होकर मंगल धनु राशि में वक्री शुक्र के साथ दसम भाव में संचरण करेगा। शुक्र धनु राशि में उनतीस जनवरी को मार्गी होगा। दसम भाव कैरियर का भाव है, कर्म का भाव है, यश का भाव है, नाम का भाव है और दसम भाव में मंगलदेव की उपस्थिति आपके लिए अनुकूल रहेगी। व्यवसायिक दृष्टिकोण से इस समय आप सभी व्यवसायिक कार्यों को अपने कार्य कुशलता के दम पर पूरा करने में सक्षम रहेंगे और ये क्षमता आप में है। कारोबार में हर चुनौती का सामना बड़ी आसानी से आप करेंगे। आपकी तर्क क्षमता बढ़ेगी, आपकी कार्यकुशलता बढ़ेगी और इसका पूरा पूरा लाभ आपको बिजनेस में देखने को मिलेगा। आप नौकरी में है तो ये ये गोचर लाभ का संकेत दे रहा है। सरकार या कोई सरकारी अधिकारी आपका सहयोग करेगा और आपके लिए खासा मददगार होगा और आपको सफलता भी मिलेगी। यदि आप आजीविका की तलाश कर रहे हैं तो युवाओं के लिए यह समय बड़ा लाभदायक। आपकी इच्छा अनुसार आपकी आजीविका की प्राप्ति होगी। कार्यस्थल पर आपकी महत्वाकांक्षाओं में वृद्धि होगी, जिससे आपको उन्नति के अवसर बनेंगे। पारिवारिक दृष्टिकोण समय शुभता का संकेत दे रहा है। सामाजिक और पारिवारिक रूप से मंगलदेव का राशि परिवर्तन आपके लिए उन्नति का संकेत दे रहा है। पारिवारिक सुख सौहार्द में वृद्धि होगी। सामाजिक और पारिवारिक संबंधों में मिठास बनी रहेगी। घर और बाहर की संपूर्ण समस्याओं का समाधान होगा और पारिवारिक सदस्यों के बीच में सामंजस्य बना रहेगा। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, दाम्पत्य जीवन में प्रगाढ़ता आएगी और स्वास्थ्य भी आपका उत्तम रहेगा। क्या उपाय करें? हर मंगलवार को शाम नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में एक सुंदरकांड का पाठ कर लीजिए और हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत अपने पूजा आश्रम में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए और हनुमान चालीसे का एक पाठ करेगा और उसके बाद किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को भोजन का दान दीजिए या किसी भी गरीब महिला को भोजन का दान दीजिए। लगातार चालीस दिन ये कर देना, सारे कष्ट सारी परेशानी से छुटकारा मिलेगा। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, बारह के बारह राशियों का जो राशिफल है ये नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा आंकलन था। जो प्रसाद मुझे ऋषियों से मिला, ये जो अनुभव है उस आधार पर मैंने आंकलन आपके सामने रखा है। हर हर बार की तरह मेरा एक निवेदन, न कोई विवाद, न कोई तर्क और न कोई तनाव, क्योंकि मैं ये कहता हूं सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही करेगा, मानो न मानो आपकी मर्जी। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर विनम्र भाव से क्षमा मांगता हूं और प्रभु से मेरी प्रार्थना है कि आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें, नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि दाती महाराज गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है दाती महाराज, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें दाती महाराज के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि दाती महाराज के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो नारायण।